फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से हमारे नए वीडियो में। तो चलिए बात करते हैं राजस्थान में bsc nursing entrance exam की, चाहे चाहे वो फार्मेसी हो, पैरामेडिकल की हो या कोई भी अन्य मेडिकल से रिलेटेड, चाहे gnm entrance exam हो, सबकी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो बने रहिए हमारे साथ। काफ़ी सारे स्टूडेंट हमें कमेंट कर रहे थे कि सर क्या राजस्थान में bsc nursing entrance exam होगा या नहीं होगा, क्योंकि यूट्यूब पर काफ़ी सारे मतलब यूट्यूब हो गया, सोशल मीडिया काफ़ी सारी अफवाह फैल रही है कि bsc nursing entrance exam होगा या नहीं होगा। तो स्टूडेंट काफ़ी कन्फ्यूजन है, तो पूरी कन्फ्यूजन इस वीडियो में आपका क्लियर होगा। और कौन कौन से फॉर्म कब निकलेंगे राजस्थान में, bsc nursing के फॉर्म कब निकलेंगे, gnm के फॉर्म कब निकलेंगे, एएनएम के फॉर्म कब निकलेंगे, फार्मेसी, बीपीटी, सबकी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। और आपको किस प्रकार ऑनलाइन preparation करनी है स्टूडेंट, ऑनलाइन किस प्रकार आपका मतलब preparation करिए ताकि आपका सिलेक्शन हो, पूरी चर्चा इस वीडियो में करने वाले हैं। इससे पहले जो स्टूडेंट हमारे चैनल पर नए हैं, प्लीज़ चैनल को subscribe करके बेल आइकन प्रेस रखिए, क्योंकि ऐसी अपडेट आपको यहाँ पर मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि राजस्थान में जो काफ़ी सारे स्टूडेंट हमें कमेंट कर रहे थे कि सर क्या bsc nursing entrance exam होगा या नहीं होगा, तो स्टूडेंट 100% आपका कन्फर्म है राजस्थान में bsc nursing entrance exam होगा। तो आपके फॉर्म में या तो लास्ट सितंबर में आने के पूरे पूरे चांस है स्टूडेंट, आपके जो फॉर्म है वो लास्ट सितंबर या थर्ड वीक ऑफ सितंबर में आ सकते हैं और आपकी एग्ज़ाम है वो अक्टूबर में है। तो आपके पास काफ़ी कम समय बचा है तो एग्ज़ाम के लिए। यहाँ पर हम बात करते हैं, काफ़ी सारे फार्मेसी वाले स्टूडेंट भी, पैरामेडिकल और बीपीटी वाले भी कमेंट करते हो, तो चाहे वो bsc nursing हो, सभी के सभी की मतलब राजस्थान में एक साथ ही फॉर्म के जो नोटिफिकेशन है वो आपको यहाँ पर जारी कर दिया जाएगा कि एक साथ ही नोटिफिकेशन यहाँ पर इन सब का आएगा। बात करते हैं gnm वालों की। gnm वाले काफ़ी सारे कमेंट करते हैं कि सर फॉर्म कब आएंगे, तो gnm पर हमने वीडियो बना दिया है, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप जाकर वहाँ पर सिंपली देख सकते हैं। अब बात करते हैं कि किस प्रकार हम तैयारी करें कि ऑन हमारा ruhs में सिलेक्शन हो चुके है, चाहे वो gnm का हो चाहे वो bsc nursing का हो। काफ़ी सारे स्टूडेंट हमें कमेंट करते हैं कि हम किस प्रकार कौन सी बुक हमें रीड करनी चाहिए ताकि हमारा सिलेक्शन हो सके, क्योंकि काफ़ी आपके मतलब 100% चांस है कि आपके एग्ज़ाम हो लगभग अक्टूबर में हो सकती है स्टूडेंट। तो आपके पास काफ़ी कम समय है, तो आपको जो तैयारी है वो डबल कर देनी चाहिए स्टूडेंट। तो हम बात करते हैं आज, इससे पहले हम आपको एक जानकारी देते हैं जो राजस्थान जो यूपी से काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे कि सर bsc nursing के एंट्रेंस एग्ज़ाम के फॉर्म है वो कब अप्लाई होंगे। तो वहाँ पर यूपी में जो अटल बिहारी वाजपेयी यूनिवर्सिटी है वहाँ पर फॉर्म आ चुके हैं। जो भी स्टूडेंट इच्छुक है उसका जो फॉर्म अप्लाई करना चाहता है लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर अप्लाई कर सकता है। क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट हमें कमेंट करते हैं कि सर कब आएंगे कब आएंगे, और को, कोई भी स्टेट हो, राजस्थान, एमपी, सभी स्टेट के बारे में यहाँ आपको अपडेट मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं स्टूडेंट।
वहाँ आपको कोई भी मतलब सोशल मीडिया पर कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना। यहाँ पर सबसे पहले पूरे जेन्युइन कंटेंट यहाँ पर आपको मिलता रहेगा। तो हम बात करते हैं अब आपको किस प्रकार प्रिपरेशन करनी है ताकि आपका RUHS में जो जो सिलेक्शन है वो श्योर हो सके स्टूडेंट। सबसे पहले syllabus के बारे में चर्चा करते हैं कि syllabus कौन-कौन सा आता है। आपको पता है bsc nursing में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीनों सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जबकि पैरामेडिकल और फार्मेसी में फिजिक्स और केमिस्ट्री से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम पर हम तो आपको NCERT पर ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि NCERT 11 12 से लगभग आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं स्टूडेंट। और आप अलग से बुक परचेज करना चाहते हो तो उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप परचेज कर सकते हो। बाकी हम आपको वीडियो के अंत तक बताएंगे कौन सी बुक आपको परचेज करनी है। जैसे कि सबसे पहले आपको NCERT किस प्रकार पढ़नी है, जैसे हमारा चैप्टर है मानव रोग एवं स्वास्थ्य, इसका हमने मतलब इस चैप्टर का हमने वीडियो भी बना दिया, का स्पेशल वीडियो, यानी कि आपके पूरे मतलब 100% चांस है कि जो हमने वीडियो बनाया उनमें आपका सिलेक्शन श्योर है। उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है दोनों वीडियो का। दो वीडियो में इस चैप्टर को हमने कंप्लीट किया, आप जाकर देख सकते हो। वहाँ पर आपके क्वेश्चन आने की संभावना। फिर भी आपको NCERT में किस प्रकार रीड करना है पूरे चैप्टर को, इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। तो ये आपका पहला जैसे चैप्टर है। अब सबसे पहले आपको पूरा रीड नहीं करना, क्योंकि आपको कौन आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपसे वहाँ पर पूछे जाएंगे, आपको पता है जैसे किस प्रकार हमें रीड करना है। तो यहाँ पर कुछ इसके बारे में इंट्रोडक्शन दे रखा है, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है। जैसे रोग कितने प्रकार के होते हैं, जैसे आनुवंशिक रोग हो सकते हैं, यहाँ पर दूसरे संक्रमण के द्वारा फैल सकते हैं, और काफ़ी सारे इसमें दे रखे दे रखे हैं। तो आपको ये ध्यान में रखना है कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी, तो इसको आपको रीड नहीं करना है। और ये आ, मतलब मेन मेन जो रोग जैसे संक्रामक रोग होएगा, असंक्रामक रोग है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, आपके लिए क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और यहाँ पर देख सकते हो ये इंपॉर्टेंट है मानव स्वास्थ्य एवं रोग, यानी कि जितने भी मतलब डिजीज होते हैं, जितने भी रोग होते हैं उनके रोग कारक होते हैं और किस प्रकार फैलते हैं, किसके द्वारा फैलते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसका हमने स्पेशल वीडियो बना रखा है, आप लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हो। यहाँ पर रीड करते हैं, यहाँ पर क्या दे रखा है, यहाँ पर इसकी परिभाषा दे रखी है, रोगजनक की परिभाषा, पैथोजेंस, रोग कारक। इसमें काफ़ी मतलब रोग है वो तीन मुख्य रूप से तीन जीवों के द्वारा फैलता है, बैक्टीरिया हो गया, वायरस हो गया, फंजाई हो गया, इनके द्वारा कौन कौन से रोग होते हैं, यह आपको जानकारी यहाँ पर गेन करनी है स्टूडेंट। तो यहाँ पर देख सकते हो आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जैसे साल्मोनेला टाइफी एक रोगकारक जीवाणु है जिसमें मानव में टाइफाइड ज्वर होता है। तो यहाँ पर इसके मतलब साल्मोनेला टाइफी के द्वारा टाइफाइड के जो नामक रोग है वो वह होता है। तो इस प्रकार आपको यहाँ पर मेन मेन चीज़ें याद करनी है। जैसे टाइफाइड के लिए कौन सा परीक्षण किया जाता है, जैसे टाइफाइड की पुष्टि होती है तो इसके लिए विडाल परीक्षण यहाँ पर किया जाता है। तो इस प्रकार नीचे और भी दे, दे रखे हैं, जैसे स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा जैसे जीवाणु किसके खतरा फैलता है, निमोनिया का खतरा इनसे फैलता है। तो इस प्रकार पूरा आपको रीड करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपके जो है ऑप्शनल क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो जीवाणु या जीवाणुओं के द्वारा जैसे अतिसार, डाइस डाइसेंट्री, प्लेग हो गया, आपका डिप्थीरिया हो गया, इस प्रकार से रोग आपको पूछे जाएंगे। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर रीड करना है। ये यहाँ पर आप देख सकते हो किस प्रकार से यहाँ पर प्लाज्मोडियम का चक्कर दे रहा है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप एनसीईआरटी की जो बायो की बुक है ट्वेल्थ की, उसमें यहाँ पर दे रखा है, ये आपको पूरा याद करना है किस प्रकार से किस प्रकार यह चक्कर कंप्लीट होता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर दे रखा है प्लाज्मोडियम का जीवन चक्कर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्लाज्मोडियम जीवाणु के रूप में मानव में घुस जाते हैं इस प्रकार ही, और जीवाणु संक्रामक रूप होते हैं। ये मतलब इस प्रकार आपको पूरी क्रियाविधि यहाँ पर समझा रखी है थ्योरेटिकल। तो इस प्रकार आपको बायोलॉजी को रीड करना काफ़ी आसान है। हमने आपको एक मतलब बता डेमो दिया कि किस प्रकार आपको रीड करनी है। बाकी कौन सी अलग से बुक आपको इलेवेंथ और twelfth N C E R T physics chemistry biology ये रीड करनी है। यानी कि आपके BSc nursing R U H S BSc nursing में 85% ट्वेल्थ और बाकी 50% इलेवेंथ से आएगा। तो आपको ट्वेल्थ पर ज़्यादा फोकस करना है स्टूडेंट, इलेवेंथ पर ज़्यादा फोकस नहीं करना है। तो आप हमने ट्वेल्थ से आपको देख रखा ये मानव रोग एवं स्वास्थ्य उस चैप्टर के बारे में बताया और किस प्रकार से आपको रीड करना है। अब फिजिक्स के बारे में चर्चा करें तो फिजिक्स में आपको जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं वो आपको याद याद कर लेने हैं, क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चन है वो न्यूमेरिकल आपसे पूछे जाने के यहाँ पर पूरे पूरे चांस है। न्यूमेरिकल क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाएंगे। आपको जितने भी नोट्स है एक कॉपी में आपको नोट कर लेने, जितने भी बुक में आपके दिए हुए नोट्स और काफ़ी सारे जितने भी क्वेश्चन आंसर दिए हुए हैं उनका सबका सॉल्यूशन करना है। जैसा हमने यहाँ पर दे रखा है, जैसे आपके ट्वेल्थ में इलेक्ट्रॉनिक्स अर्धचालक पदार्थ युक्त एक चैप्टर है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देख सकते हो हम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जैसे अर्धचालक के लिए एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट से तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, कुचालक के लिए यहाँ पर दे रखे हैं इस प्रकार। तो मेन मेन चीज़ें यहाँ पर आपको याद करनी है। होल पंचसंयोजी इस प्रकार ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए यहाँ पर याद करनी है। ऊर्जा बैंड हो गया यहाँ पर, तो कौन कौन से मतलब चालकता कितनी होती है इनकी, चालकों की, कुचालकों की, अर्धचालकों की प्रतिरोधकता कितनी होती है, यहाँ पर पूरा हमने चार्ट बना रखा है। ये यहाँ पर जितने भी पीडीएफ फाइल हैं क्वेश्चन हो गए, जितने भी मतलब सभी चैप्टर के नोट्स हो गए, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल है health prabha, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, इसी चैनल के नाम से है, तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हो। काफ़ी सारे फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पर आपको पीडीएफ मिलेंगे, काफ़ी सारे क्वेश्चन है उनमें से पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। तो स्टूडेंट हमने दे, देख सकते हैं चालकों की मतलब चालकता दस की पावर दो से दस की पावर आठ ओम। तो इस प्रकार इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जितने भी सूत्र हैं, जितने भी आपके फॉर्मूले हैं, जितने भी क्वेश्चन हैं, आपको एक मतलब फिजिक्स के वहाँ पर एक आपको नोटबुक में नोट करने हैं और उससे मतलब रिलेटिव आपको क्वेश्चन आंसर सोल्व करने हैं। यहाँ पर जिस प्रकार देख सकते हो हमने किस प्रकार नोट्स बना रखे हैं, इसी प्रकार आपको अलग से नोट्स बनानी है स्टूडेंट। इसका पीडीएफ फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल health prabha पर आपको मिल जाएगा। तो इस प्रकार आपको स्टूडेंट याद रखने हैं, जैसे हमने यहाँ पर पूरे वन बाई वन इस प्रकार, जैसे इलेक्ट्रॉन का घनत्व हो गया तो इलेक्ट्रॉन का घनत्व चालकों के लिए कितना है, दस की पावर उनतीस बाई मीटर क्यूब। तो इस प्रकार अर्धचालकों के लिए गैलियम के लिए कितना है, सिलिकॉन के लिए कितना है, यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर पूछे जा सकते हैं। तो आप देख सकते हो किस प्रकार। तो आप अब हम आपको बताते हैं कि कौन-कौन सी बुक है आपको परचेज करनी है, आपको पता चले होगा। इसी प्रकार आपको केमिस्ट्री को इसी प्रकार जैसे हमने ऊपर बायो को बताया, अब फिजिक्स को बता रहे हैं, इसी प्रकार आपको केमिस्ट्री को याद रीड कर लेना है एनसीईआरटी। तो इस इसी प्रकार जो पैरामेडिकल वाले हैं उन्हें भी इसी प्रकार, फार्मेसी वाले हैं उसे भी इसी प्रकार याद करना है स्टूडेंट। पैरामेडिकल और फार्मेसी दोनों का पेपर है वो इंग्लिश में होगा, जबकि आपका BSc nursing हिंदी और इंग्लिश दोनों में लैंग्वेज में होगा। तो आपको पीडीएफ नोट्स है वो कैसे मिलेंगे आपको, तो चलिए हम इसके बारे में जानकारी ज्ञान करते हैं। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के बाद में कुछ आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखेगा। यहाँ पर देख सकते हो हमने ये देख सकते हो प्रीवियस ईयर का पैरामेडिकल का पेपर हो गया। यहाँ पर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिखा रखे हैं, मानव रोग एवं स्वास्थ्य। उनमें से अभी हमने काफ़ी कम से बारह बजकर तेरह तेरह पी एम पर डाले हुए, जिन्हें जो ह्यूमन रोग मानव रोग एवं स्वास्थ्य उनसे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन है। लगभग सौ प्रतिशत संभावना है कि इनमें से ही वो क्वेश्चन आने के पूरे चांस है, तो आपको इसका जो है फ़ायदा उठाना चाहिए। यहाँ पर काफ़ी सारे देखिए हमने प्रीवियस ईयर के आर यू एच एस के पेपर है काफ़ी सारे, ये देखिए हमने जिसके बारे में चर्चा की थी डिजीज़ वाले के पूरे नोट्स यहाँ पर उपलब्ध है। तो आपको सिंपली टेलीग्राम पर जाना है और यहाँ पर सर्च करना है health prabha और काफ़ी आपको इस चैनल को ज्वाइन कर लेना ताकि आपको पूरी जानकारी वो वन बाय वन मिलते रहे। तो स्टूडेंट उम्मीद है कि यह वीडियो आपके लिए अच्छा होगा और जितने भी कोई भी कमेंट सेक्शन में डाउट करता है तो उसका तुरंत सॉल्यूशन होगा। तो स्टूडेंट आज के लिए इतना ही। आपको कोई भी मतलब सोशल मीडिया हो गया, यूट्यूब चैनल काफ़ी भ्रमित होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखना है, जब भी फॉर्म निकलेंगे सबसे पहले यहाँ पर मिलेगा आपको नोटिफिकेशन। तो स्टूडेंट आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। कोई भी अगर आपको डाउट हो तो नीचे कमेंट कीजिए स्टूडेंट। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद स्टूडेंट।